वनपरुआ रमना इस्ते स्वामी हर्सवान पपे की स्कूल में पस्तित सविश्रिक छक एक कर्मचारियों के बीच गुलान उस्व कायों जिन किया गया रंगबरे का दश्री के बाद शुरू हुए रंग उस्व होली के शुब कामनाओ के आधान पदाम से शुरू दो दिनी होली पर वो आम आदमी के सिर्फ चोड़कर बोल रहा है रवन्दक बाबा प्रकाल धानन के अध्यक्ष्टा में जल संचय और प्रयावरुनिक साउधानियों के संदेश के बीच वित्याले परिश्रव में मनाये गए रंगोसो का इक्रम में गुजिया, पापण, चिप्स, बराशी, ठंड़े इत्यादी पक्वानों के साथ एक दूसरे से अभीर गुलाल लगा कर यतोजित अभिवादन के साथ का इक्रम प्राड़म हुआ प्रशात होली काम होली के महत पर कई लोगों ने विचार रख किये लोगों को समोधित करते हुए बाबा प्रकार ध्रानन ने इस परव को सक्षता, पवित्रता, बधूरता के साथ आपसी बहर बिटा कर समता मुलक समाई स्थापित करने पर बल दिया कायकर को समोधित करते हुए प्रधराचाय डॉक्टर एक चौबे ने कहा कि होली आपसी भाईचारे का दिवहार है सभी मत्भेदों को खुला कर सभी को समाजी प्रेम सौहार स्थापित करना होगा ताकि परवों की परंपरा को बल बिल सके इस वजब पर विद्याले के सभी शिक्षक कर्वचारी पस्थित रहकर होली की उर्धर को शांदार वो मयदार बना दिये भगवान भूत भावन की नगली कासी में वैसे तो रोजही परव और परंपरा है परंतु होली का एक हिसेस महत्व है यहां कल रंग पंचमी से ही होली कोट्सों की सुरुवात हो गई है और ऐसा माना जाता है कि भगवान संकर के आदेश के बाद ही यह होली का परव मना जाता है तो उसी कर्म में आज स्वामियार सेवान पब्लिक स्कूल बनपुर्वा के प्रांगर में अपने अध्यापक अ प्रेम बढ़ाने का तिभार है तो काई ने कई कोशिस यही है कि अंदर जो छिपे हुए बैर का जो बिस्तिकूर्ण है उसको समात करके समता मुलक समात के स्थापना करना इसका उदेश से